Hello students, another question from pedigree analysis. चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। 2015 में ये क्वेश्चन आया है नीट के पेपर में, ठीक है, डिस्कस करते हैं इसको। तो पहले भाई वही हमारा रूटीन, हम देखेंगे कि डोमिनेंट है या रिसेसिव है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या हो रहा है, जनरेशन स्किपिंग आपको देखने को मिल रही है, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा रिसेसिव का केस। ये तो क्लियर हो गया। अब क्या देखना है हमें, ऑटोसोमल है या सेक्स लिंक्ड है, ये देखने के लिए हम क्या देखेंगे, देखो जो हमारे पास सेक्स लिंक्ड रहता है वहां पे कभी भी मेल टू मेल ट्रांसमिशन नहीं होता। इसका क्या रीजन है, क्या एक्सप्लेनेशन है, वो आप डिटेल वीडियो में समझ जाएंगे, ठीक है। तो यहां पे आप देखेंगे मेल टू मेल ट्रांसमिशन यहां पे हो रहा है, इसका मतलब क्या है, ये हमारा सेक्स लिंक्ड नहीं रहेगा, ये क्या हो जाएगा, ऑटोसोमल, ठीक है। सो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, D option, that is autosomal recessive. Thank you and stay tuned.